नमस्कार, bharatexpressmp डिजिटल में आपका स्वागत है। मैं हूं हरिशंकर कुमार। टिकट बंटवारे के बाद हुए विवादों से कांग्रेस पार्टी अब धीरे-धीरे करके निपट रही है। नाराज और बागी नेताओं से संपर्क के बाद अब पार्टी ने राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया गठबंधन के तहत बने सहयोगी दलों को भी मनाना शुरू कर दिया है। मध्य प्रदेश में इसकी कवायद शुरू हो चुकी है। समाजवादी पार्टी को मनाने के साथ इसी कड़ी में पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के कद्दावर नेता दिग्विजय सिंह की सफाई सामने आई है। दिग्विजय सिंह ने समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav को लेकर की गई टिप्पणी पर सफाई दी है। दिग्विजय सिंह का कहना है कि सपा छह सीटें मांग रही थी, हमने चार देने का प्रस्ताव भेजा है। दिग्विजय सिंह ने यह भी कहा कि kamalnath ने जो कहा वो पता नहीं कैसे कह दिया, किसी को भी किसी के बारे में ऐसा नहीं बोलना चाहिए। इसी के साथ उन्होंने मध्य प्रदेश में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के साथ लड़ने की अटकलों पर सफाई देते हुए बताया कि kamalnath ने एक टीम उनके पास भेजी थी। उस टीम के साथ बैठक के दौरान उन्हें बताया गया कि समाजवादी पार्टी छह सीट मांग रही है और kamalnath को उन्होंने जो रिपोर्ट भेजी उसमें समाजवादी पार्टी को चार सीटें दी थी। केंद्रीय नेतृत्व से दिग्विजय सिंह ने पूछा कि राज्यों में क्या करें। इंडिया गठबंधन कांग्रेस पार्टी के नेता दिग्विजय सिंह ने इंडिया गठबंधन की राज्यों में क्या स्थिति होगी इस पर भी स्पष्ट किया। उन्होंने बताया कि कार्यकारी समिति की बैठक के दौरान उन्होंने केंद्रीय नेतृत्व से ये सवाल किया था कि राज्यों में इंडिया गठबंधन के साथ संबंध कैसा होगा, तो उन्होंने बताया कि राज्यों में ये निर्णय राज्य का नेतृत्व ही लेगा। मतलब ये कि उसका फैसला कहीं ना कहीं kamalnath और दिग्विजय सिंह ही को ही लेना था। इंडिया गठबंधन लोकसभा चुनाव मिलकर लड़ेगा, लेकिन राज्यों में उनके मुद्दे अलग-अलग हैं। akhilesh के सवाल पर झल्लाए थे kamalnath, दिग्विजय ने बांधे तारीफों के पुल। akhilesh yadav के साथ गठबंधन के सवाल पर जहां पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath झल्ला उठे थे और दोनों दलों के रिश्तों में तलखियां आ गई थी, वहीं दिग्विजय सिंह ने बड़ी ही समझदारी से इस सवाल का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि akhilesh yadav बहुत ही ईमानदार व्यक्ति हैं, वो पढ़े लिखे हैं और पार्टी परिवार को संभाल रहे हैं। दिग्विजय सिंह ने समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन न हो पाने को लेकर कहा कि पता नहीं कहां पर बातचीत बिगड़ गई। इसी के साथ उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि kamalnath पूरी ईमानदारी से चाहते थे कि दोनों दलों के बीच बात बने। उन्होंने कहा कि गठबंधन में ऐसी नोकझोंक होती रहती है। तैंतीस सीटों पर उम्मीदवार उतार चुकी है समाजवादी पार्टी, ये वर्तमान स्थिति है। दरअसल समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया गठबंधन के तहत कांग्रेस पार्टी से जुड़ी हुई है। ऐसे में उन्होंने मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस के साथ गठबंधन करते हुए चुनाव लड़ने की कोशिश की थी। हालांकि कांग्रेस के साथ सीट बंटवारे पर समझौता नहीं हो सका और समाजवादी पार्टी ने खुद भी उम्मीदवार उतारना शुरू कर दिया।
समाजवादी पार्टी अब तक मध्य प्रदेश की 33 सीटों पर उम्मीदवारों के नामे नाम का ऐलान कर चुकी है। समाजवादी पार्टी की उत्तर प्रदेश से सटे मध्य प्रदेश के इलाकों में पकड़ देखने को मिलती है। ऐसे में इन इलाकों में कांग्रेस पार्टी को इसका खामियाजा झेलना पड़ सकता है। कुल मिलाकर ये कहें तो पहले kamalnath ने akhilesh yadav पर झल्लाकर कुछ कह दिया, अब उसको डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि यूपी से सटे एमपी के इलाकों में कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के वोटर हैं और उसका खामियाजा आने वाले विधानसभा चुनाव में जो हो, जो, इसी महीने अगले महीने होने वाला है, तो उसमें कहीं ना कहीं कांग्रेस को लगता है कि इसका उनको खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। तो ये कुल मिलाकर डैमेज कंट्रोल की ही कोशिश की है Digvijay Singh ने। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए bharatexpressmp digital.